नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं द INSIDE STORY। तो सातवां चरण अब बाकी है। एक तारीख को, एक जून को सातवां चरण होना है और चार तारीख को नतीजे आ जाएंगे और पता चलेगा कि आखिरकार अगले पांच साल तक किसके हाथ में सत्ता की चाबी रहने वाली है। लेकिन इस बीच टेंशन, परेशानी और प्रिडिक्शन सब कुछ चल रहा है। आज हम बात करने वाले हैं BMW की। BMW यानी कि बिहार और महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल, ये तीन राज्य ऐसे हैं जिसने परेशानी बढ़ा रखी है भारतीय जनता पार्टी की। इन राज्यों में कुछ भी हो सकता है और क्यों हो सकता है, कैसे हो सकता है, क्या है आंकड़ों का खेल, आज सारी चीजों की बात INSIDE STORY में करेंगे। डॉक्टर Sanjeev Trivedi जी वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं। संजीव जी, BMW वैसे तो कार लवर्स को ज़्यादा फेमस है उनके लिए और उनको बड़ा पसंदीदा ब्रांड है उनका, लेकिन आज जब हम अपने शो में BMW की बात कर रहे हैं तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए कैसे टेंशन वाली बात है, जरा दर्शकों को समझाइए।
देखिए, जो रफ्तार है वो सबसे बड़ी चीज़ है BMW के मामले में, और भारतीय जनता पार्टी की भी जो रफ्तार है लोकसभा चुनाव में वो लगातार बढ़ती रही है साल 2014 और 2019 में।
हम्म,
तो BMW की रफ्तार से मैच करने की बात जो है वो इस बात पर आधारित है कि जिस BMW का जिक्र आप कर रहे हैं उस BMW में जो प्रदर्शन है वो वही रहता है या उससे बेहतर होता है।
हम्म, हम्म,
अब बिहार में तो बेहतर होने की संभावना नहीं है क्योंकि पिछली दफ़ा जितनी सीटें मिली थी bjp को लड़ने के लिए उतनी ही इस बार भी है, और पिछली बार सेंट परसेंट वहाँ पर रिजल्ट आया था। महाराष्ट्र में जो सीटें मिली थी वो थोड़ी बढ़ गई हैं, 25 सीटें मिली थी, इस बार 28 पर लड़ रहे हैं और दो सीटों का नुकसान वहाँ हुआ था, तो करीब करीब वहाँ पर 95% का आंकड़ा था, तो वो बढ़ा करके 5 सीटें और जीतकर 100% कर लेंगे या फिर नहीं कर पाएंगे।
हम्म,
और पश्चिम बंगाल में अप्रत्याशित तरीके से 40% वोट बैंक के साथ 18 सीटें जीती गई थी।
हम्म,
प्रधानमंत्री आज भी पश्चिम बंगाल में है, कोलकाता में रोड शो भी हुआ है और ज़बरदस्त रोड शो देखा जा रहा है, पर ये सब कुछ वोट में ट्रांसलेट कर रहा है क्या? ये जो क्या है इसी पर निर्भर है भारतीय जनता पार्टी की अपनी परफॉर्मेंस। आप एनडीए की बात मत करिए क्योंकि एनडीए के साथ दिक्कत यह है कि अगर वो पड़ा जिसका भारी देखेगा उस तरफ वो जाएगा।
हम्म,
जो छोटे दल होते हैं अमूमन उसमें से कुछ को छोड़ दीजिए अगर, तो वो कोई बहुत भारतीय जनता पार्टी या congress से डीपली अलाइंड है ऐसा नहीं है। वो स्थिति परिस्थिति को भा-, भापते हुए वो अपने तरीके से फैसले लेते हैं।
तो अपने दम पर पहले तो बहुमत प्राप्त भारतीय जनता पार्टी जैसे पिछले दो साल से करती आई है, क्या वो करने जा रही है? प्रश्न यहाँ एक ये है। और दूसरी बात यह है कि अगर वो अपने दम पर बहुमत प्राप्त करेगी तभी बाकी के जो दल हैं उससे जुड़ेंगे।
हम्म।
तो अपने दम पर अगर आप ये तीनों राज्य देखें तो भारतीय जनता पार्टी ने इन तीनों राज्यों को मिलाकर के करीब चौरासी सीटों पर इलेक्शन लड़ा था, 84, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी जीती थी 58, 17 यहीं जीत गई थी बिहार में, 18 वो वेस्ट बंगाल में और 23 सीटें वहाँ जीत करके आई थी, तो अट्ठावन सीटें वो जीत गई थी।
हम्म। हम्म। बिहार में पैंतीस सीट है। हम्म। हम्म।
ये अट्ठावन सीटें अगर अट्ठावन रहती हैं या फिर बढ़ती हैं तब तो बहुत अच्छी बात है। तब तो जहां आंकड़ा है हम उम्मीद कर सकते हैं कि अगर बाकी जगहों से क्षरण होता भी है तो दूसरी जगहों से जो सीट्स आएंगी उसमें मेकअप कर जाएगा। लेकिन अगर ये जो तीन राज्य हैं, ये ब्लॉक है 130 सीटों का, 130, 130 सीटों का ये जो ब्लॉक है, अगर इसका संतुलन गड़बड़ाता है भारतीय जनता पार्टी के लिए तो फिर वो जो 303 का आंकड़ा है वो स्लिप कर सकता है।
हम्म। चलिए दर्शकों के लिए थोड़ा सा और आसान बनाते हैं और एक एक राज्य की बात करते हैं और समीक्षा करते हैं कि आखिरकार वहाँ क्या हो सकता है, क्या समीकरण अभी तक नजर आए, क्योंकि आप ग्राउंड पर भी गए हैं राज्यों में, तो वहाँ पर क्या स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है। सबसे पहले बात वेस्ट बंगाल की करेंगे, क्योंकि बिहार और महाराष्ट्र में तो अलायंस के साथ में जो कॉम्बिनेशन बन रहा है उसकी बाद में चर्चा। सबसे पहले वेस्ट बंगाल में जहां वन टू वन फाइट है एक तरह से, एक तरफ mamata banerjee है, दूसरी तरफ लेफ्ट भी है, congress भी है, उनका ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ वन टू वन टीएमसी के साथ भारतीय जनता पार्टी का ज़्यादा नज़र आता है। तो ऐसे में क्या स्थिति वहाँ पर, वहाँ की क्या समीक्षा?
देखिए, जो अच्छी बात है वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी पिछले केवल पाँच वर्षों में विपक्ष के तौर पर नंबर एक की हैसियत पा चुकी है।
हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छी बात है। तृणमूल congress और bjp आज दो प्रिंसिपल प्लेयर यही है बंगाल में। जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसकी स्थिति सीपीएम की, और जो congress पार्टी थी उसकी स्थिति आज की तारीख में बहुत कमज़ोर हो चुकी है। तो इस लिहाज से तो हम भारतीय जनता पार्टी को बहुत प्रबल दावेदार के तौर पर हम देखते हैं।
हम्म।
उनकी सीट संख्या भी बहुत तेज़ी से बढ़ी, वोट शेयर भी बहुत तेज़ी से बढ़ा। अब जैसे देखिए कि साल 2019 में जब उनको वोट परसेंटेज 40 आया तो अठारह लोकसभा सीटें जीती, जो कि दो लोकसभा सीटें जो जीती गई थी 2014 में उससे बहुत ज़्यादा थी।
हम्म। बिल्कुल।
हाँ? लेकिन फिर क्या हुआ कि उसके बाद अगले ही साल विधानसभा चुनाव हुए और उनका वोट परसेंटेज मार्जिनली लेकिन घट गया, अड़तीस फीसदी पे आ गया। तो ये जो सिलसिला था, ये मान लीजिए कि इसको अगर आप ऐसे माने कि भारतीय जनता पार्टी करीब करीब वही थी तो भी ठीक रहता, लेकिन उसके बाद फिर जितने भी लोकल बॉडीज़ के पोल्स हुए वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी जीत नहीं पाई।
हम्म।
तो देखिए, जहाँ राज्य सरकार जिनकी होती है तो वो ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं।
हम्म।
लोकल बॉडीज़ का, स्थानीय निकाय के जो चुनाव होते हैं, म्युनिसिपल चुनाव, ग्राम सभा के चुनाव वगैरह, तो ये मानकर चला जाता है कि चलिए वो राज्य में जीतेंगे ही, पर वहाँ भी वोट शेयर कमता चला आया। तो एक मोटे एनालिसिस के तौर पर लोग देख रहे हैं कि <clears throat> 40 परसेंट के आसपास उनको वोट आए थे और 50 परसेंट के आसपास वोट तृणमूल congress के थे। तो तृणमूल congress के जो वोट शेयर हैं वो घटे नहीं हैं।
हम्म।
अलबत्ता हुआ ये है कि जो सीपीएम और congress के वोट शेयर थे वो बुरी तरह से नीचे गए हैं और वो वोट जो है वो bjp में जुड़ गया है। तो तृणमूल congress 48, 49, 50 की जो आसपास है वो अपनी वोट शेयर लेकर के खड़ी है वहाँ पर, और भारतीय जनता पार्टी उसके 10 फीसदी के फासले पर पहुँच चुकी है। ये अच्छी बात। बुरी बात यह है कि उसके वोट शेयर में हाल के दिनों में क्षरण देखा गया है, एक नंबर बात।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि mamata banerjee ने जो चुनाव लड़ने की टैक्टिक्स बदली है, जैसे कि वो इंडिया गठबंधन का पार्ट नहीं बनी।
हम्म।
इंडिया गठबंधन का पार्ट बनने का मतलब ये हो जाता कि जो ममता के खिलाफ वोट है उनका भी तो एंटी इनकम्बेंसी है ना, इतने दिनों से वो, तो वो एक तरफा हो जाता।
बिल्कुल। हम्म।
तो mamata banerjee के खिलाफ जो वोट है वो दो पार्ट में बट रहा है, भारतीय जनता पार्टी के पास जा रहा है और मत भूलिए कि सीपीएम और congress भी गठबंधन में वहाँ चुनाव लड़ रहे हैं।
लड़ी, बिल्कुल।
तो एक तो वो जो विरोधी वोट है वो एक तरफ नहीं रह जाता है। अगर वो इंडिया गठबंधन में रहती तो congress और सीपीएम वहाँ नहीं लड़ते जहाँ जहाँ तृणमूल लड़ती, तो ऐसे में विरोधी वोट्स को जुड़ने का मौका मिल जाता। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर बंगाल में है। दूसरी बात कि एक ऐसी योजना है जो mamata banerjee ने चला रखी है, लक्ष्मी भंडार योजना। लक्ष्मी, लक्ष्मी वो लोग वहाँ पे वो लोग हाँ लोकल लैंग्वेज में कहते हैं लक्ष्मी भंडार योजना, जिसमें कि एक हज़ार रुपया हर महिला को वहाँ की सरकार देती है।
लोकल लैंग्वेज में। हम्म।
तो घर में अगर तीन महिला है तो तीन हज़ार, अगर घर में माँ है और तीन बेटियाँ हैं, हाँ उसमें नियम यह है कि बीस या पच्चीस वर्ष की महिला होनी चाहिए।
हम्म।
तो मान लीजिए कि बहुएं हैं और माँ है तो फिर जितनी संख्या है उनकी चार है तो चार हज़ार रुपये, कहीं कहीं पाँच है तो पाँच हज़ार रुपये।
हम्म।
तो ये जो योजना, छोटी फैमिली है दो हज़ार रुपये, तो ये जो योजना है ये बहुत ज़्यादा लोगों के बीच ट्रैक्शन का इश्यू है। हमने देखा वहाँ जब मैं बंगाल में था तो मैंने इस बात को महसूस किया कि इस एक योजना के दम पर, जिसमें कि वो कैश ट्रांसफ़र, और आपको याद होगा वही योजना उठा करके महालक्ष्मी योजना के तौर पर rahul gandhi ने अपने पांच न्याय में इंक्लूड किया है।
हम्म।
पांच न्याय का सिद्धांत जो है तो उसमें एक महालक्ष्मी योजना भी है। वही योजना आपको याद होगा कर्नाटक में भी प्रियंका गांधी ने शुरू किया था, वही योजना वहाँ तेलंगाना में भी शुरू किया गया था और इन सब जगहों पर सफलता मिली है।
हम्म।
इस योजना में दम है और ये जीतने के साथ चालू कर देते हैं हज़ार रुपये हर महिला को, और उसको बढ़ाने की भी बात हो रही है। तो इस एक योजना के दम पर mamata banerjee ने अपने सारे एंटी इनकम्बेंसी को, लैक ऑफ डेवलपमेंट को, क्योंकि देखिए वहाँ विकास की बहुत ज़्यादा जो है ज़रूरतें हमने देखी वहाँ पर। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल, बहुत अच्छा काम हो रहा है वहाँ पर।
पता नहीं लोगों को पता है कि नहीं, आज भी वहाँ पर हाथ से वो रिक्शा चलाने वाला आज भी ट्रेंड है।
हाँ, आपको दिख जाएगा वो, हालांकि कम होता जा रहा है पर वो भी दिख जाता है।
वो मतलब
वहाँ महंगाई उस हिसाब से नहीं है जिस हिसाब से है, और पैसों की बहुत कम पैसों में बहुत लोग ज़िंदगी जी रहे हैं, ये सब चीज़ें हैं वहाँ पे। पर फिर भी सीपीएम ने पैंतीस साल चलाया, अब इस सरकार को तेरह साल हो गए हैं।
हम्म।
और भारतीय जनता पार्टी को वो कड़ी टक्कर इसलिए भी दे पा रही है कि तीस फीसदी मुस्लिम वोट बैंक है, और जिस तरह से वो मुस्लिम वोट बैंक को रिजर्वेशन वाले सवाल में सपोर्ट करती दिखी हैं, तो एक मुश्त उनको तीस परसेंट वोट बैंक मिल रहा है, और उसके अलावा उनका अपना जो कार्डर सपोर्ट है टीएमसी का, तो वो उनको एडिशनल फिफ्टीन परसेंट से ऊपर ले जाता है।
अच्छा, अ, मेरी भी जानने में दिलचस्पी है क्योंकि आप ग्राउंड ज़ीरो पर गए। भारतीय जनता पार्टी ये आरोप लगाती है टीएमसी के ऊपर कि ये दबाव और उस तरह से भी वोटिंग को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं, जैसे कि वहाँ की जो स्टेट पुलिस है उसके दबाव में कि जो वोटर्स हैं उनको, कि भारतीय जनता पार्टी के वोटर्स हैं उनको दबा के रखा जाए या फिर उनको आने ना दिया जाए। तो इस तरह की जो परिस्थिति है कि आप अगर, हालांकि वोटिंग बहुत परसेंटेज बहुत अच्छा हुआ है पश्चिम बंगाल में देखें तो मतलब माइंड ब्लोइंग उसे कहेंगे बाकी राज्यों की अपेक्षा, इस तरह की जो चीज़ें हुई हैं या फिर जो आरोप लगे हैं उनमें कितनी सच्चाई या फिर उनसे क्या असर चुनावी नतीजों पर पड़ेगा, मतलब कोई एनालिसिस इसको लेकर?
देखिए, एक तो ये है कि आ, हमको लगता है सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्जिन है वोट का, वोटिंग परसेंटेज का जो पश्चिम बंगाल में देखा गया है, यानी कि वोटिंग तो हो रही है, तो यानी यानी कि दोनों पक्ष के लोग वोट दे रहे हैं, पर थोड़ा खुलापन कम है, इस बात को तो मानना पड़ेगा। और जो विरोधी वोट है वो उतनी आसानी से पोलिंग बूथ तक पहुंच करके वोट दे ले रहा है, इसमें कहीं ना कहीं आपको थोड़ी दिक्कत तो नज़र आती है। हालांकि वोटिंग इतना हाई है कि बहुत ज़्यादा दिक्कत है ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन जिस आसानी से दिल्ली में मान लीजिए कि चाहे वो congress को वोट करे या आम आदमी पार्टी को वोट करे या bjp को वोट करे, जिस फ्रीडम के साथ निकल पाते हैं लोग, वो तब भी था जब सीपीएम का शासन था और अब भी है जब टीएमसी का शासन है।
हम्म। पर हर बार चुनाव में बंगाल में रक्त चरित्र वो चुनाव का नजर ही आता है।
वो यही सब, यही वजह है कि वहाँ मुखर होकर, अब मान लीजिए कि मैं देख रहा था कि bjp के जो वोटर्स थे वो दबे जुबान वोट दे रहे थे, वोट तो दे रहे थे, लोग पहचान भी कर रहे थे कि ये bjp के वोटर्स हैं, लेकिन वो थोड़े सहमे से थे।
हम्म।
ये एक स्थिति हमने वहाँ पर देखी। देखिए आज की तारीख में मीडिया बहुत मजबूत है, सोशल मीडिया की बात मैं कर रहा हूँ, वो तुरंत में खबर फैल जाती है, हाँ बाहर आ जाती है, तो इतना आसान नहीं होता है कि वोटर को रोक लिया जाए।
हम्म। चीज़ें बाहर आ जाती हैं। हम्म।
लेकिन जब ये मैं कह रहा हूँ तो मैं इस बात को भी आंशिक रूप से मानता हूँ कि साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल बंगाल में तो होता है।
चलिए, बंगाल में होता है, लेकिन क्या बिहार में ऐसा हो रहा है? और बिहार की स्थिति क्या है? क्योंकि बिहार में पिछली बार एनडीए ने उनतालीस सीटें, मतलब 40 में से उनतालीस सीटें, और मतलब स्ट्राइक रेट गजब का, वहाँ से कितनी सीटें आती हैं बड़ी नज़र रहेगी। और इसके बाद महाराष्ट्र में भी, क्योंकि वहाँ पे भी कितनी सीटें आती हैं ये देखना बड़ा दिलचस्प इसलिए रहेगा क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से 370 का लक्ष्य लेकर चला जा रहा है, तो क्लीन स्वीप करना बहुत ज़रूरी है इन, इन दोनों ही राज्यों में।
अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी सत्रह सीटों पर लड़ रही है और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आरजेडी ने कई जगहों पर कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बिहार में बनाया है जो कि जातीय गुणागणित में थोड़ा मुश्किल पैदा कर रहा है।
हम्म।
मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं कि इस बार एमओआई के साथ एक तीसरा कास्ट कुशवाहा जोड़ लिया गया है और सात सीटें कुशवाहा की दे दी हैं राष्ट्रीय जनता दल ने, आरजेडी ने, जो एमवाई में रहती थी उसने एक और जाति को अपने साथ जोड़ने की कोशिश की है। जब आप सात सीटें देते हैं ऑब्वियसली वो समाज आपकी तरफ जुड़ता है। लेकिन कुशवाहा भारतीय जनता पार्टी से जुड़ेगा ये कल्पना थी, क्योंकि सम्राट चौधरी प्रदेश congress अध्यक्ष थे और जातीय फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है बिहार में। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने एक भी एक भी कुशवाहा को टिकट नहीं दिया।
हम्म।
तो क्या हुआ कि प्रदेश अध्यक्ष तो हैं कुशवाहा, लेकिन कैंडिडेट्स नहीं है कुशवाहा, और ये फैक्टर वहाँ पे असर कर रहा है। तो मैंने पाया कि कुशवाहा कैंडिडेट जो आरजेडी का था उसने नवादा में भी दबाव बनाया और मजबूती से वो लड़ता नजर आया bjp के कैंडिडेट के ख़िलाफ़, क्योंकि उसके पास वो bjp के ख़िलाफ़ खड़ा हो गया और कुशवाहा जाति के लोग, वो औरंगाबाद में भी स्थिति थी जहां सुशील सिंह bjp के सिटिंग एमपी है, उनके खिलाफ कुशवाहा जाति के उम्मीदवार थे।
हम्म।
वो कई और जगहों पर भी है। अब जैसे फ़र्ज़ करें आपके कुशवाहा जाति के उम्मीदवार को टिकट दिया गया एनडीए के द्वारा काराकाट में, तो कुशवाहा जाति के ही उम्मीदवार के द्वारा दे दिया गया इंडिया गठबंधन की तरफ से वहाँ पर सीपीआई एमएल को टिकट।
हम्म। हम्म।
लेकिन पवन सिंह आ गए और पवन सिंह के बारे में कहा जा रहा है कि परोक्ष रूप से भारतीय जनता पार्टी उनका समर्थन कर रही है। तो कुशवाहा समुदाय के बहुत से लोग कह रहे हैं कि पवन सिंह को कोई और सीट नहीं मिली थी क्या?
हम्म।
दो कुशवाहा लड़ रहे हैं, कोई एक तो पहुंचता, तो आपने वो काट दिया।
तो पवन सिंह को इसीलिए बाहर कर दिया है।
तो अब पवन सिंह को बाहर तो कर दिया है, पर सवाल ये उठता है कि पवन सिंह को बाहर किया गया। अभी जब प्रधानमंत्री की यात्रा हुई वहाँ तेईस तारीख को, पच्चीस तारीख को प्रधानमंत्री गए थे, पवन सिंह ने नॉमिनेशन फाइलिंग और प्रचार और उनके काफिले में bjp की स्टिकर वाली गाड़ियाँ खूब दिखीं और लोगों में एक भ्रम फैल तो गया, तो एक नाराज़गी है।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो तीसरी जाति जुड़ी है ये भारतीय जनता पार्टी के लिए थोड़ा मुश्किलों का सबब हो सकती है। ये जो कई जगहों पर ये इस तरह से हमने देखा, हमने पाया कि जो एनडीए के कुशवाहा हैं उनके साथ bjp वाले खड़े नहीं थे, हिना साहब के साथ खड़े थे सिवान में। ये भी एक भ्रम पैदा कर रहा था कि सिवान में जो भारतीय जनता पार्टी है उसके सपोर्ट बेस को मैंने हिना शहाब इंडिपेंडेंट उम्मीदवार जो शहाबुद्दीन की पत्नी है उनके साथ देखा, मैंने वो, वो उनके साथ नहीं देखा जो कि जेडीयू के ऑफिशियल कैंडिडेट वहाँ पर थी विजय लक्ष्मी कुशवाहा।
हम्म। हम्म।
तो एक, एक शक पैदा हुआ है इस जाति विशेष में कि क्या सचमुच हमारे वोट हमेशा से लेती रही है भारतीय जनता पार्टी, कोयरी और कुर्मी यानी कि लवकुश हमेशा से साथ रहे एनडीए के, तो इस बार क्या हमारे साथ धोखा हुआ है और क्या हमारा जो हित है वो आरजेडी के साथ है? एक शक हुआ है। इस शक का कितना फ़ायदा होता है ये देखना पड़ेगा, क्योंकि नया जाति समूह bjp के साथ तो नहीं जुड़ा है। हाँ, जो था, जो था वो थोड़ा खिसका है। फिर भी मैं कहूँगा कि जो लाभार्थी वोट है वो बहुत है। लाभार्थी वोट जो साइलेंट रहता है, चुप रहता है, तो उस कारण से जो नुकसान है वो होगा, इसमें दो मत नहीं है।
हम्म।
पर कितना होता है मैं बहुत ज़्यादा इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि वो जो चुप वाला वोट है ना, जो आज की तारीख में ये जो राशन की योजना है पीएमजीकेवाई, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, और किसान सम्मान निधि जो पैसे मिल जा रहे हैं, ये दोनों का बड़ा लाभ है और ये ज़रूर फ़ायदा करेगा भारतीय जनता पार्टी को।
हम्म।
लेकिन फिर भी देखिए जातीय आधार तो है ही चुनाव का। और आपको हम यहाँ बताएं कि आर के सिंह आरा से लड़ रहे हैं। आरा की सीट ठीक काराकाट की सीट के बगल में है।
हम्म
अब काराकाट से एक राजपूत समुदाय के व्यक्ति पवन सिंह वहाँ दो कुशवाहा जाति के लोगों के खिलाफ खड़े हैं, तो आरा से एक राजपूत समुदाय के व्यक्ति को क्या कुशवाहा वोट देंगे?
हम्म ये
ये ये अगल बगल की बात है ना, ये नाराजगी है।
हम्म
अब देखिए, एक पास में औरंगाबाद है काराकाट के, वहाँ कुशवाहा बनाम राजपूत थे, तो क्या यहाँ राजपूत कुशवाहा को वोट देंगे?
हम्म
ये सारी बातें हो गई। काराकाट में उम्मीदें की जा रही थी कि जो राजपूत समुदाय है, जब तक पवन सिंह नहीं आए थे तो वो कुशवाहा, उपेंद्र कुशवाहा को वोट दे, लेकिन कुशवाहा समाज वाले वहाँ राजपूत के खिलाफ खड़े हो गए थे आरजेडी की टिकट पर और बगल के औरंगाबाद में।
हम्म हम्म
तो जातीय इस तरह से जो खींचतान मची है, इसका एक इम्पैक्ट हम लोगों को रिजल्ट्स पर दिखेगा। कितना लाभ ले पाती है आरजेडी देखना होगा। पर यह ज़रूर है कि भारतीय जनता पार्टी तो सत्रह ही पे लड़ रही है ना। दूसरी बात यह है कि नीतीश में वो चमक नहीं है, नीतीश के वोट बैंक में क्षरण हुआ है और कमज़ोर पड़े हैं वो।
हम्म
अब देखिए कि कोयरी कुर्मी यानी कि लव और कुश दोनों वोट्स उनके कंट्रोल में होते थे। आज की तारीख में हम कुशवाहा पर इतनी बातें कर रहे हैं, यानी कि वो उतने इफेक्टिव नहीं रहे जितने कि वो रहते थे। पहले तो एकदम निश्चिंत हो जाते थे लोग कि भाई ठीक है वो लव कुश संभाल लेंगे, आज की तारीख में नहीं है वो बात। तो उनके वोट बैंक में भी क्षरण आया है। अब उनका वोट कितना जो bjp को जाता है और फिर वो रिजल्ट्स लेकर आता है, ये देखना पड़ेगा। और हो सकता है कि अगर कुछ सीटें वहाँ से जाएँ bjp के हाथ से तो बहुत आश्चर्य की बात नहीं होगी।
और वो उसकी वजह शायद नीतीश कुमार भी हों।
हाँ देखिए, सहयोगी केवल बिहार में नहीं, महाराष्ट्र में भी सहयोगी की वजह से भारतीय जनता पार्टी कमजोर होगी।
हम्म नहीं, महाराष्ट्र में तो बिल्कुल नया ही कॉम्बिनेशन तैयार हो गया है।
हाँ, मतलब सहयोगी की वजह से वहां भी और यहां भी दोनों जगहों पर अपने आप को कमजोर पा रही है भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जितना मजबूत थी शिवसेना उद्धव के साथ, क्या उतनी ही मजबूत है शिंदे के साथ?
हम्म शिंदे।
ये प्रश्न चिन्ह है, जबकि उद्धव भी खड़े हैं और ये पहला चुनाव उस टूट के बाद है जो कि जून 2022 में देखा था हम लोगों ने, जब गुवाहाटी लेकर के चले गए थे शिवसेना के एमएलएस को।
हम्म
और आज की तारीख में एक सहानुभूति की लहर तो है ही।
हम्म
और मैं इस बात को महसूस कर रहा हूं कि अगर बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, जो वहाँ के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव है, वो टाल दिया गया शिंदे सरकार के द्वारा और तीन साल हो गए नहीं कराया गया, तो कहीं ना कहीं ये डर था शायद कि अगर हम करवा लेते हैं चुनाव और उसमें नतीजे प्रतिकूल आ जाते हैं, अगेंस्ट आ जाते हैं हमारे, तो फिर तो लोकसभा की तस्वीर ही खुल जाएगी।
हम्म
तो उन्होंने म्युनिसिपल चुनाव नहीं कराए।
हम्म
इसका मतलब है कि सहानुभूति है, उद्धव के साथ सहानुभूति है, और ख़ास तौर पर वो मुंबई, कोंकण, ये ये जो इलाका है इसमें है।
डर है। हम्म
वेस्टर्न महा महाराष्ट्र में उसी प्रकार शरद पवार के प्रति एक सहानुभूति है और अजीत पवार को कहाँ उतनी सीटें दी गई हैं।
हम्म। नहीं, मैं मैं इस बारे में मेरा एक दिमाग में एकदम से बात आई कि जब एमवीए की सरकार बनी थी तो भारतीय जनता पार्टी के ही नेता शिवसेना पर ये सवाल उठा रहे थे कि देखिए उन दलों के साथ चले गए जिनसे कभी संबंध नहीं था, congress के साथ चले गए या फिर एनसीपी के साथ चले गए। आज भारतीय जनता पार्टी एनसीपी के साथ अगर है, भले ही आधी एनसीपी है, लेकिन एनसीपी के नाम पर तो उनको निशान और नाम सब कुछ मिल रखा है, तो अभी के लिए फ़िलहाल के लिए अगर ऑफिशियल देखें तो उन्हीं की एनसीपी है। आज एनसीपी के साथ है तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है। तो ये जो नया कॉम्बिनेशन बनाया है, इसका क्या, ये जो लिटमस लिटमस टेस्ट होना है, इसका नतीजा क्या आएगा, ये अभी से कोई प्रिडिक्ट कर नहीं पा रहा है। बड़ा ही मुश्किल हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी भले ही ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ रही है, तीन सीटें एक्स्ट्रा उसके पास गई हैं, लेकिन वो क्या पूरा जो कॉम्बिनेशन बनाया है उसमें उसको फ़ायदा होगा इन इसका, या फिर ये जो सहानुभूति वाली बात है उद्धव के लिए वो ज़्यादा असर कर जाएगी?
अब देखिए, पीपल्स कोर्ट में ये मैटर है, जनता की अदालत में, और ये पहला चुनाव है, तो पीपल्स कोर्ट में ये अन्याय हुआ था या सही हुआ था?
हम्म।
ये दोनों पार्टियां जो है एक प्रयोग के तहत टूटी थी। एमवीए अगर चुनाव लड़ रहा होता, ओरिजिनल एमवीए जिसमें कि मुख्यमंत्री उद्धव थे, वो पचपन फीसदी के आसपास वोट थी। तो भारतीय जनता पार्टी को ये जो तोड़फोड़ करनी पड़ी वो इस अनुभूति के बाद कि अगर ये ऐसे ही रह गए तो फिर तो एक भी सीट नहीं आनी है
हम लोगों ने अपने शो में कितनी बार चर्चा की, अगर एमवीए ही रहा तो फिर लोकसभा चुनाव में कितना बड़ा डेंट लगेगा।
महाराष्ट्र में। तो ये तोड़फोड़ इसीलिए आवश्यक हुआ वहाँ भी और बिहार में भी।
हम्म।
बिहार में भी अगर वो रह जाता कॉम्बिनेशन तो वो बड़ी मुश्किल हो जाती, congress, आरजेडी और जेडीयू का कॉम्बिनेशन, उसका बड़ा नुकसान हो जाता bjp को।
हम्म।
तो खैर, सबको चुनाव जीतने का हक है, उसके लिए प्रयास करने का हक है, उन्होंने प्रयास किया, पर चुनाव जीतना नहीं जीतना ये जनता की अदालत में है। और इसीलिए इस बार पहला चुनाव है और जनता तय करेगी कि जो इलेक्शन कमीशन ने मान्यता दी है कि शिवसेना ओरिजिनल शिंदे के पास है, ये जनता बताएगी कि शिवसेना ओरिजिनल जो है वो उद्धव के पास है या एनसीपी ओरिजिनल जो है वो पवार के पास है या अजीत पवार के पास है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इसीलिए मैंने देखा कि अपने ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी लिया bjp ने, उन्होंने 28 सीटें कर ली अपनी, क्योंकि उन्हें ये विश्वास नहीं था कि हम ज़्यादा सीटें अगर एकनाथ शिंदे और अजीत पवार के नाम छोड़े तो वो पता नहीं जीत पाए या न जीत पाए, इसीलिए उन्होंने अपनी संख्या बढ़ाकर 28 कर ली और कुछ नहीं बोल पाए दोनों, अजीत पवार भी और एकनाथ शिंदे भी, क्योंकि बड़ा डेटा उनके सामने रख दिया गया कि आप कहाँ जीत रहे हैं। और आज के डेट में भी बताया जा रहा है कि अपने बेटे की सीट को छोड़ करके एकनाथ शिंदे और किसी भी सीट पर कॉन्फिडेंट नहीं है। और अजीत पवार के बारे में बताया जा रहा है कि वो बारामती की सीट पर भी अपने आप को फंसा चुके हैं और पता नहीं अगर वहाँ हार होती है तो फिर उनकी राज्य सरकार में क्या स्थिति रह जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, हम लोग क्योंकि BMW की बात कर रहे हैं, उसकी रफ्तार की बात कर रहे हैं, तो क्या इस BMW में कोई और भी बैठा है, कोई और भी राज्य है जहां पर चुनाव फंसा हुआ नजर आ रहा है?
देखिए, जी हाँ, बिल्कुल BMW के भीतर है कर्नाटक।
<laughs>
और जो के फैक्टर है ना, ये सबसे आखिर का फैक्टर होता है।
हम्म।
के फैक्टर इसीलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि के जो है, के फॉर कर्नाटक, और ये इम्पोर्टेंट इसीलिए है कि 25 सीटें उनतीस में से थी वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के पास।
हम्म। हम्म।
और अभी जो स्थिति वहाँ पर है उसमें सरकार चूँकि congress की बनी है और बहुत सी घटनाएं आई हैं कुछ इस तरह की हाल के दिनों में जो कि वोटों को लेकर नीचे जा रही हैं, और डीके शिवकुमार का बड़ा दावा है वहाँ पर।
हम्म।
तो मान लीजिए 10 सीटों का नुकसान तो कम से कम मान करके चला जा रहा है। और ऐसे में ये जो कमियां हैं, है ना, ये अगर चाहे वो कर, बंगाल की हो, चाहे वो बिहार की हो, चाहे वो महाराष्ट्र की हो या कर्नाटक की हो, अगर 25-30 भी बनती हैं तो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की 25-30 कमती है तो वो 270 के रेंज में ले आती है।
हम्म। हम्म।
यहाँ सरकार तो बनते हुए दिखती है लेकिन रिड्यूस्ड मार्जिन के साथ दिखती है। इसीलिए कहा जा रहा है कि अगर रफ्तार BMW के साथ नहीं मेंटेन हुई तो फिर वो स्थिति एक जो कह सकते हैं कि आप 272 का आंकड़ा लेकर के वो जीत तो हासिल कर लेंगे जो कि सरकार बनाने के लिए ज़रूरी है, लेकिन एक जो नैतिक जीत है वो 303 के ऊपर है।
हम्म। हम्म।
तो नैतिक जीत के लिए भारतीय जनता पार्टी जाहिर है आखिरी चरण में कोशिश करेगी।
और इसमें हरियाणा भी शामिल है। हरियाणा में देखिए क्या खेल होता है, क्योंकि वहाँ पर भी सीएम बदले हैं और तमाम चीज़ें चल रही हैं, तो वहाँ पे भी कहा जा रहा है कुछ सीटों का फ़र्क पड़ सकता है। कुल मिलाकर जो BMW की रफ्तार है उससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या मैच कर पाएंगे? क्या बिहार में, महाराष्ट्र में, वेस्ट बंगाल में, कर्नाटक का भी जिक्र हमने किया, हरियाणा का भी जिक्र किया, वहाँ पर जो पिछली बार का प्रदर्शन है उसे अगर दोहरा पाती है भारतीय जनता पार्टी तो, तो उसके लिए जो मौजूदा समीकरण है, जो 303 सीटें पिछली बार, पिछली बार जीती गई थी, उस रफ्तार से आगे बढ़ने का मौका होगा। लेकिन अगर इन राज्यों में क्षरण होता है तो फिर भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल हो जाएगा वो जो मैजिकल फिगर है आ, उस तक पहुंचने के लिए। हालांकि एनडीए कहा यही जा रहा है, हालांकि अभी क्योंकि नतीजे 4 तारीख को आ रहे हैं इसके लिए अभी से कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन कहा यही जा रहा है कि एनडीए अपनी सरकार बनाए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी कितनी मजबूत रहती है ये देखना सबसे ज़्यादा दिलचस्प रहेगा। फिलहाल के लिए ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए, आपकी कोई राय है वो भी हमें बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया।